नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका AKTM education YouTube channel पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ITI के अंदर सबसे अच्छी ट्रेड में गिनी जाने वाली COPA Trade के बारे में। COPA को हम computer operator and programming assistant नाम से जानते हैं, जनरली इसको हम COPA कह के पुकारते हैं। तो यहाँ पर आपको COPA Trade के बारे में पूरी जानकारी मिलेगी, बस आपको वीडियो को एंड तक जरूर देखना है। साथ ही इसके बाद आपको कोई भी दूसरा वीडियो नहीं देखना पड़ेगा, ये मेरी गारंटी है। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि आखिर COPA Trade है क्या। जैसा कि इस ट्रेड के नाम से आपको पता लग रहा होगा, computer operator and programming assistant, यानी कि इसमें आपको कंप्यूटर को कैसे ऑपरेट करना, चलाना है, ये पढ़ाया और सिखाया जाता है। साथ ही आपको एज अ प्रोग्रामर यानी कि प्रोग्रामिंग कैसे करनी है कंप्यूटर के अंदर, ये भी आपको सिखाया और यहाँ पर पढ़ाया जाता है। तो इसके हिसाब से आप देख सकते हैं कि ये पूरी तरीके से एक कंप्यूटर से रिलेटेड आपका ट्रेड है, जो कि बहुत ही अच्छा ट्रेड है। अब दोस्तों बाकी सारे पॉइंट मैंने आपके लिए लिख करके रखे हैं, जिनको मैं बारी बारी करके एक्सप्लेन करूंगा, आपको कोई भी डाउट नहीं रहेगा, आप बहुत ही ध्यान से इस वीडियो को देखें। तो सबसे पहले बात करते हैं हम कोर्स के ड्यूरेशन के बारे में। तो कोर्स ये आपका जनरली एक साल का रहता है, जिसके अंदर आपके दो सेमेस्टर जनरली रहते हैं। अगर इस कोर्स को करने के लिए हम एलिजिबिलिटी की बात करें तो अगर आपने हाई स्कूल की परीक्षा पास कर ली है तो फिर आप इस कोर्स को आसानी से कर सकते हैं। अगर हम बात करते हैं कोर्स में कैसे आपको एडमिशन मिलेगा, तो एडमिशन आपका दो तरीके से होता है। एक तो आपका मेरिट के बेस पे होता है, यानी कि जैसे आपकी परसेंटेज रहती है टेंथ में या ट्वेल्थ में। इसके अलावा आपका एंट्रेंस एग्जाम के द्वारा भी एडमिशन होता है। तो जनरली आपकी जैसी टेंथ में परसेंटेज रहती है उसी के अनुसार आपको ITI के अंदर एडमिशन मिल जाता है। फिर बात करते हैं कॉलेज के बारे में, तो गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों तरीके के कॉलेज यहाँ पर ढेर सारे अवेलेबल हैं COPA Trade के लिए। लेकिन आपको कोशिश करनी है कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज में ही एडमिशन लेना है, क्योंकि गवर्नमेंट कॉलेज हर महीने में आपके लिए अच्छा रहेगा, यहाँ पर आपकी फीस भी खासकर कम लगती है। इसके अलावा सर्टिफिकेट के टाइप के बारे में अगर हम बात करें तो जनरली दो टाइप के आपके सर्टिफिकेट रहते हैं। पहला आपका एस सी वी टी रहता है, दूसरा आपका एन सी वी टी रहता है। तो आपको कोशिश करनी है कि आपको एन सी वी टी वाला सर्टिफिकेट लेना है, क्योंकि एन सी वी टी सर्टिफिकेट हमारी नेशनल यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से दिया जाता है और एस सी वी टी सर्टिफिकेट राज्य सरकार यानी कि स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से दिया जाता है। तो आपको कोशिश करनी है उसी कॉलेज में एडमिशन लेने की जिसके अंदर आपको एन सी वी टी का सर्टिफिकेट मिलता हो, नहीं तो फिर एस सी वी टी का सर्टिफिकेट भी ले सकते हैं। अब दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को आप लाइक करें, साथ ही अपने सभी फ्रेंड्स के साथ भी इस वीडियो को जरूर शेयर करें और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबा लें ताकि ऐसी अपडेट आपको लगातार देखने को मिलती रहे। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे Instagram और Telegram चैनल के लिंक मौजूद है, और वहाँ पर भी हमको जरूर फॉलो करें। तो चलिए आगे के पॉइंट्स देखते हैं। जैसा कि मैंने बात किया कि गवर्नमेंट कॉलेज में अगर हम फीस के बारे में बात करें तो यहाँ पर दो से चार हज़ार रुपये आपकी एक साल की फीस लगभग लगती है। अगर हम प्राइवेट कॉलेजों के बारे में बात करें तो यहाँ पर आपकी दस हज़ार रुपये से लेकर के पच्चीस हज़ार रुपये तक की एक साल की फीस हो सकती है। हालांकि अलग अलग कॉलेज की अलग अलग फीस होती है, तो फीस के बारे में ठोस जानकारी बताना यहाँ पर मुश्किल रहेगा।
अगर हम बात करते हैं स्कॉलरशिप के बारे में तो अगर आप किसी भी गवर्नमेंट या प्राइवेट कॉलेज में पढ़ते हैं तो फिर वहाँ पर आपको स्कॉलरशिप मिल जाती है। खासकर गवर्नमेंट कॉलेज में तो आपको लगभग स्कॉलरशिप मिल ही जाती है, तो स्कॉलरशिप भी यहाँ पर आपको मिल जाएगी। बात करते हैं जॉब्स के बारे में तो जॉब्स आपको गवर्नमेंट जो सेक्टर है वहाँ पर भी जॉब मिल जाएंगे, जो आपकी सेमी गवर्नमेंट बड़ी बड़ी कंपनी रहती है वहाँ पर भी आपको जॉब मिल जाएंगे और प्राइवेट सेक्टर में भी आपको भरपूर मात्रा में जॉब मिल जाएंगे। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं कि COPA Trade के अंदर आपकी स्टडी का एरिया क्या रहता है, तो यहाँ पर आपको कंप्यूटर से जुड़ा सबसे अधिक नॉलेज मिलता है कि कंप्यूटर को कैसे चलाना है, कंप्यूटर पर काम कैसे करना होता है। साथ ही आपको प्रोग्रामिंग का भी नॉलेज मिलता है कि कंप्यूटर के अंदर प्रोग्राम्स कैसे बनाए जाते हैं, सॉफ्टवेयर आपके हो गए इनको कैसे चलाया जाता है, कैसे इनको बनाया जाता है, ये भी आपको बताया जाएगा। साथ ही आपको यहाँ पर मैथमेटिक्स पढ़ाया जाएगा, यहाँ पर आपको साइंस भी पढ़ाया जाएगा और आपको कुछ अदर सब्जेक्ट भी यहाँ पर इसके अंदर पढ़ाए जाएंगे। एक और डाउट आता है कि ITI के मान लीजिए अगर आपने ये COPA Trade से ITI का कोर्स कर लिया है तो इसके बाद अब आप आगे क्या कर सकते हैं। दोस्तों मैं यहाँ पर आपको बताना चाहता हूँ कि COPA Trade को करने के बाद में आप सीटीआई का कोर्स कर सकते हैं। सीटीआई करने के बाद आप ITI के अंदर एज अ इंस्ट्रक्टर भी काम कर सकते हैं। नेक्स्ट आप पॉलिटेक्निक डिप्लोमा कर सकते हैं और उसके बाद आप फर्दर आगे भी स्टडी कर सकते हैं। एक और पॉइंट है, आप कॉम्पिटिटिव जो एग्जाम्स होते हैं उनमें ITI की काफ़ी सारी पोस्ट आती हैं, आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी भी कर सकते हैं और गवर्नमेंट सेक्टर में जा सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको अप्रेंटिसशिप करने का कहीं से भी मौका मिलता है तो आप अप्रेंटिसशिप जरूर करें। अप्रेंटिसशिप आपको गवर्नमेंट सेक्टर की जो कंपनियां होती हैं वो भी देती हैं, जो आपकी प्राइवेट कंपनी होती हैं वो भी आपको अप्रेंटिसशिप करवाती हैं, तो आप अप्रेंटिसशिप जरूर करें। साथ ही बात करते हैं कि अगर आप अप्रेंटिसशिप करते हैं तो वहाँ पर आपको कितनी सैलरी या स्टाइपेंड मिल जाता है। तो जनरली जब भी आप ITI करके इस अप्रेंटिसशिप को करने जाते हैं किसी भी गवर्नमेंट या प्राइवेट कंपनी में तो आपको लगभग आठ से दस हज़ार रुपये पर महीने आपको मिल जाते हैं। लेकिन जैसे जैसे आपका एक्सपीरियंस और टाइम बढ़ेगा आपकी सैलरी बढ़ती जाएगी। अगर आप ITI के द्वारा किसी गवर्नमेंट संस्था में जॉब को निकालते हैं, क्रैक करते हैं, तो फिर आपको वहाँ पर बीस से पच्चीस हज़ार रुपये पर महीना भी शुरुआत में ही मिल सकता है। कुछ अदर ऑप्शंस के बारे में अगर हम बात करें तो आप सेल्फ एम्प्लॉयमेंट भी कर सकते हैं, यानी कि खुद का कोई काम शुरू कर सकते हैं, खासकर अपना बिजनेस आप शुरू कर सकते हैं अगर आप सक्षम हैं शुरू करने के लिए तो। इसके अलावा फॉरेन जो कंट्रीज़ होते हैं, जो विदेश विदेश में जाकर के आप नौकरी भी कर सकते हैं COPA Trade के जरिए, अगर आपको COPA Trade का बहुत अच्छा खासा नॉलेज है। इसके अलावा यहाँ पे इससे जुड़ी और भी बहुत सारे काम हैं जो आप खुद के स्टार्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी लगभग मैंने सारी कवर कर दी है, लेकिन अगर आपको अभी भी कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं। इसके अलावा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे Instagram और Telegram चैनल का लिंक मौजूद है, आप वहाँ पर भी हमको फॉलो और मैसेज कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि ऐसी अपडेट आपको लगातार देखने को मिलते रहें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर।